नमस्कार दोस्तों, Aviral Times में आप सभी का स्वागत है। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा की सदस्य रह चुकी इल्हान उमर को भारत विरोधी माना जाता है। वे कई मुद्दों पर भारत का खुलकर विरोध कर चुकी हैं। यहां तक इमरान खान के कार्यकाल में इल्हान उमर ने गुलाम कश्मीर की यात्रा की थी। भारत ने उनकी यात्रा पर कड़ी आपत्ति जताई थी। बाद में इल्हान की गुलाम कश्मीर यात्रा से अमेरिका ने किनारा कर लिया था। अफ्रीकी मूल की अमेरिकी अश्वेत महिला इल्हान उमर ने भारत में धार्मिक आज़ादी पर सवाल उठाए थे। वे भारत के खिलाफ अमेरिकी संसद में एक प्रस्ताव भी पेश कर चुकी हैं। प्रस्ताव में उन्होंने भारत को धार्मिक स्वतंत्रता की चिंताजनक स्थिति वाला देश नॉमिनेट करने की मांग की थी। इजराइल पर विवादित टिप्पणी के बाद अमेरिका की निचले सदन की विदेश मामलों की समिति ने इल्हान उमर को बाहर का रास्ता दिखा दिया था। कांग्रेस सांसद और लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी की अमेरिका यात्रा विवादों में घिरती जा रही है। राहुल गांधी ने अमेरिका में रेबन हाउस ऑफिस बिल्डिंग में कई अमेरिकी सांसदों से मुलाकात की। राहुल गांधी की बैठक की मेजबानी कांग्रेसी ब्रैडली जेम्स शेरमन ने की। बैठक में अमेरिकी कांग्रेस के सदस्य Jonathan Jackson, Ro Khanna, Raja Krishnamoorthi, Barbara Lee, Shri Thanedar, Jesus G Chuy Garcia, इल्हान उमर, हैक जॉनसन और जॉन शाकोवस्की शामिल थे। इल्हान उमर के साथ राहुल गांधी की मुलाकात पर भाजपा ने हमला बोला है। भाजपा के IT cell प्रभारी अमित मालविया ने कहा, विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने अमेरिका में इल्हान उमर से मुलाकात की, जो पाकिस्तान प्रायोजित भारत विरोधी आवाज हैं। एक कट्टरपंथी इस्लामवादी और स्वतंत्र कश्मीर की पैरोकार हैं। यहां तक कि पाकिस्तानी नेता भी ऐसे उग्र तत्वों के साथ देखे जाने को लेकर अधिक सतर्क होंगे। कांग्रेस अब खुलेआम भारत के खिलाफ काम कर रही है।